हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका ITI 180 electrician में। आज देखेंगे electrician first year CBT exam में जो पेपर पूछता है उसका क्वेश्चन बैंक। भारत स्किल पे जो क्वेश्चन बैंक पीडीएफ उपलब्ध है उससे संबंधित प्रश्न। Electrician semester first model सब first safety practice and hand tools, जिसमें पहला क्वेश्चन है, ये भारत स्किल साइट पे पीडीएफ उपलब्ध है। देखेंगे पहला क्वेश्चन है, इस सुरक्षा चिन्ह का क्या नाम है? ए चेतावनी चिन्ह, बी आवश्यक चिन्ह, सी निषेध चिन्ह, डी सूचनात्मक चिन्ह। तो जल्दी जल्दी कमेंट में बॉक्स में टाइप करें कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, सूचनात्मक चिन्ह। सूचनात्मक चिन्ह में जो इसका बैकग्राउंड होता है वो होता है सफ़ेद, और जो इस पे आकृति बना रहेगा वो बना रहेगा लाल रंग से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो नंबर, अग्नि का अग्नि का शमन क्या है? ए है अग्नि में ईंधन मिलाना, बी है अग्नि से ईंधन अलग करना, सी है जल का उपयोग करके तापमान कम करना, डी है अग्नि को ऑक्सीजन की आपूर्ति से अलग करना। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, अग्नि को ऑक्सीजन से अलग करना। अग्निशमन यानी आग को बुझाना। तो आग को कैसे बुझा सकते हैं? तो आग का जो ऑक्सीजन की जो सप्लाई है उसको काट देंगे या अलग कर देंगे तो अग्नि बुझ जाएगा। आग किससे मिलके लगता है? तो उष्मा, ईंधन और ऑक्सीजन, और किसी एक की अगर सप्लाई काट देंगे तो अग्नि बुझ जाएगा। तो आग को ऑक्सीजन की आपूर्ति से अलग करना यानी ऑक्सीजन से अलग कर देंगे तो आग बुझ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन नंबर है, निम्न में से भौतिक हानि क्या है? ए धूम्रपान, बी कंपन, सी क्षरण और डी है रेडियो सक्रियता। कमेंट करते रहें कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी कंपन। कंपन क्या है? भौतिक हानियाँ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर। चार नंबर है, निम्न में से अग्निरोधक को उपयोग करने का सही क्रम क्या है? ए खींचना, निशाना लगाना, निशाना, उसके बाद लगाना, दबाना और घुमाना। बी है खींचना, निशाना लगाना, घुमाना, दबाना। सी है ढकेलना, व्यवस्थित करना, दबाना, घुमाना। डी है ढकेलना, व्यवस्थित करना, घुमाना और अनुक्रम अनुक्रम। इसका सही ऑप्शन बताएं। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए। कह रहा है निम्न में से अग्निरोधक का उपयोग करने का सही क्रम, यानी जो अग्निशमन यंत्र है उसका सही क्रम क्या है? तो पहला है उसमें खींचना है, यानी उसमें जो पिन लगा रहता है उस पिन को खींच के निकालेंगे। दूसरा होगा उसका पाइप जो होता है उसको पकड़ के निशाना लगाना, यानी आग के तरफ निशाना लगाएंगे। और तीसरा होगा दबाना, यानी लीवर को दबाएंगे और घुमाना, जो हाथ में पाइप पकड़े रहेंगे उसके अग्नि के चारों ओर घुमाएंगे। तो चौथे का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा है फाइव एस संकल्पना में निम्न में से कौन सा चरण स्टैंडर्डाइजेशन को इंगित करता है? ए प्रथम चरण, बी द्वितीय चरण, सी तृतीय चरण, डी चतुर्थ चरण। तो जो फाइव एस होता है ये वर्कशॉप में यूज किया जाता है। फाइव एस का मतलब है पहला एस से इसमें पांच एस रहेंगे। पहले एस से मतलब है, पहले एस से मतलब है शॉर्ट, दूसरे एस से मतलब है स्ट्रेंथन, तीसरे से है साइन, चौथे से है स्टैंडर्डाइजेशन और पांचवे से है सुटेन।
तो इसमें जो स्टैंडर्डाइजेशन को इंगित करता है वो होता है चौथा चरण। ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, चौथा चरण, चतुर्थ चरण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छह नंबर है, कौन से प्लायर का उपयोग तार के हुक और लूप बनाने में होता है? पहला है फ्लैट नोज प्लायर, दूसरा है लॉन्ग नोज प्लायर, और सी है राउंड नोज प्लायर और डी है डायगोनल कटिंग प्लायर। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी, राउंड नोज प्लायर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर, पिंसर का क्या उपयोग है? ए फ्लेक्सिबल तार को काट ट्विस्ट करना, बी छोटे व्यास के तार काटना, सी लकड़ी में से पिन तथा कीलें निकालना, डी है छोटे वस्तु पकड़ना जहां उंगली न पहुंच सके। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, पिंसर जो होता है वो एक पिलास की तरह होता है और इसका उपयोग क्या होता है, लकड़ी में से पिन तथा कील निकालना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठ नंबर, इस सड़क सुरक्षा चिन्ह का क्या नाम है? ए आवश्यक चिन्ह, बी सचेत चिन्ह, सी सूचना चिन्ह, डी निषेध चिन्ह। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए आवश्यक चिन्ह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौ नंबर है, मूल श्रेणी में सचेत चिन्ह के पश्च भाग का रंग क्या होता है? ए नीला, बी श्वेत, सी पीला, डी हरा। तो जो सचेत चिन्ह होता है इसी को कहते हैं वार्निंग सिंबल। और वार्निंग सिंबल कैसा होता है? तो वो होता है त्रिभुजाकार। वार्निंग जो सिंबल होता है वो त्रिभुजाकार होता है और इसका जो बैकग्राउंड होता है पीछे का वो होता है पीले रंग का, और जो इसमें आकृति बनी रहती है, जो आकृति बनी रहती है वो होता है काले रंग का।
तो इसमें जो ऑप्शन में पूछा है वो पश्च पूछा है, यानी बैकग्राउंड पूछा है। तो जो इसका बैकग्राउंड होता है वो होता है पीले रंग का। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पीला। अगला क्वेश्चन देखते हैं दस नंबर, विद्युत उपकरण में लगी अग्नि हेतु कौन सा अग्निशामक प्रयोग किया जाता है? ए हैलान प्रकार, बी झाग प्रकार, सी गैस कारतूस टाइप और डी संग्रहित दबाव प्रकार का। तो विद्युत उपकरण में आग लगा है तो ऐसे जगह पे प्रयोग करते हैं हेलॉन प्रकार का। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, हेलान। झाग प्रकार का यूज करते हैं जहाँ पे पेट्रोल से लगी यानी लिक्विड से लगी आग का आग लगा रहता है, वहाँ पे झाग प्रकार का यूज करते हैं। और जहाँ पे विद्युत से लगी आग होता है वहाँ पे हेलान प्रकार का अग्निशामक यंत्र यूज किया जाता है। अगला देखेंगे ग्यारह नंबर, अपशिष्ट निपटान विधि कौन सी है जो गर्मी पैदा करता है? अपशिष्ट मतलब जो कार्य के बाद बचा हुआ सामग्री होता है उसी को अपशिष्ट, वेस्ट मटेरियल, अपशिष्ट उसी को कहा जाता है वेस्ट मटेरियल को। तो कह रहा है उसमें गर्मी कब पैदा होता है? तो ये होता है पुनः चक्रण, बी खाद डालना, सी भस्मीकरण, डी अपशिष्ट संघनन। तो गर्मी कब पैदा होगा? यानी जब उसको जलाएंगे, भस्मीकरण। तो ऑप्शन सी हो जाएगा भस्मीकरण, जब उसको जलाएंगे तब उसमें से गर्मी पैदा होगा। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, धुएं से सुरक्षा के लिए किस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई का उपयोग किया जाता है? ए है एप्रॉन, बी चश्मा, सी कान कवच, डी नाक कवच। तो सही ऑप्शन कमेंट करें स्टूडेंट। तो इसमें जो पीपीई है इसका कभी-कभी पूरा नाम पूछ देता, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट इसका नाम होता है, ठीक है। तो जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी। धुएं से सुरक्षा है तो धुएं यानी नाक का कवच, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नाक कवच। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेरह नंबर है, तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। बी आई एस का पूर्ण रूप इंडियन स्टैंडर्ड, बी है bureau of Indian standard, C है board of international standard, D है ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड। तो जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा B, bureau of Indian standard.
अगला क्वेश्चन देखेंगे चौदह नंबर, भारी भार भारी भार उठाने और स्थानांतरित करने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? ए विंच, बी हो जाएगा क्रेन और स्लिंग, सी हो जाएगा लेयर और रोलर, डी हो जाएगा मशीन चालित प्लेटफॉर्म। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, जो भारी सामान उठाने के लिए यूज किया जाता है वो होता है क्रेन और स्लिंग। अगला क्वेश्चन देखेंगे पंद्रह नंबर, आग बुझाने में स्टाविंग क्या है? ए अग्नि में ईंधन मिलाना, बी अग्नि से ईंधन अलग करना, सी जल का उपयोग करके तापमान कम करना, डी आग को ऑक्सीजन की आपूर्ति से अलग करना। तो आग में जो स्टॉर्मिंग कहलाता है वो कहलाता है जल का उपयोग करके तापमान को कम करना, यानी इसका जो ऑप्शन होगा वो सी सही हो जाएगा, जल का उपयोग करके तापमान कम करना। अगला क्वेश्चन देखेंगे सोलह नंबर, पीपीई का नाम क्या है? पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट, पीपीई का पूरा नाम है। तो कह रहा है इसका क्या नाम है? ए नाक कवच, बी सर का कवच, सी चेहरे का कवच, डी हाथ स्क्रीन। तो सही आंसर कमेंट करें स्टूडेंट। इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी हाथ स्क्रीन। और ये जो वेल्डिंग वाले यूज करते हैं वही है, हाथ में जो पकड़ के वेल्डिंग करते हैं वही हाथ स्क्रीन। अगला क्वेश्चन देखेंगे सत्रह नंबर, अवशिष्ट निपटान विधि कौन सी है जो बहुत सारी ऊर्जा बचाती है? ए जमीन में भरना, बी पुनःचक्रण, सी भस्मीकरण, डी खाद डालना। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो होता है रिसाइकलिंग, पुनःचक्रण में बहुत ऊर्जा की बचत होती है। इसे जो वेस्ट मटेरियल होता है उससे फिर से दूसरे ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर, किस प्रकार की कृत्रिम श्वास विधि का उपयोग उस पीड़ित के लिए किया जाता है जिसकी छाती और पेट में चोट हो? ए सैफर विधि, बी मुंह से मुंह विधि, सी मुंह से नाक विधि, डी नेल्स की भुजा ऊपर पीछे दबाव विधि। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, नेल्स की भुजा ऊपर पीछे दबाव विधि। अगला क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर, किस प्रकार के किस प्रकार के व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरे के कारण संक्रमण हो सकता है? ए वैद्युतिक नुकसान, बी जैविक नुकसान, सी शारीरिक खतरा, डी मानसिक नुकसान। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी जैविक नुकसान। संक्रमण जो होता है वो जैविक नुकसान के कारण होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बीस नंबर। बीस नंबर है, इस औजार का क्या उपयोग है? इस औजार का जो नाम है वो है पिंसर, यही है पिंसर। और अभी पढ़े हैं पिंसर से क्या होता है, लकड़ी से कील निकालते हैं। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन क्या दिया है, ए गर्म पदार्थों को पकड़ना, बी तारों को काटना और मोड़ना, सी लकड़ी से कील निकालना और डी है बोल्ट और नट को ढीला करना और कसना। तो पिंसर क्या करता है कि लकड़ी से कील निकालता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इस उपकरण का नाम है पिंसर, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं इक्कीस नंबर, दिल के दौरे से पीड़ित व्यक्ति को आप कैसे पहचानेंगे? ए रीढ़ की हड्डी में दर्द से, बी मुंह पूरी तरह बंद हो जाएगा, सी पेट में अधिक सूजन, डी ओठों के चारों ओर नीला रंग। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ओठों के चारों ओर नीला रंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं बाईस नंबर है, बाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, इस औजार का क्या नाम है?
A wire stripper, B crimping tool, C combination plier, D diagonal cutting plier. तो जो इस प्लायर का नाम है वो है साइड कटिंग प्लायर। इस प्लायर का नाम है साइड कटिंग प्लायर और साइड कटिंग प्लायर का दूसरा नाम होता है डायगोनल कटिंग प्लायर। तो जो ऑप्शन डी होगा वो सही हो जाएगा, डायगोनल कटिंग प्लायर। इसी को साइड कटिंग प्लायर भी कहा जाता है। अगला है तेईस नंबर है, इस सुरक्षा चिन्ह का नाम क्या है? ए चेतावनी चिन्ह, बी आवश्यक चिन्ह, सी निषेधक चिन्ह, डी सूचना चिन्ह। तो ये जो किसके अंतर्गत आता है? तो आवश्यक चिन्ह के अंतर्गत आता है और ये होता है ग्लव्स लगाना। ऐसे रासायनिक काम जब करेंगे तो उसमें ग्लव्स लगाना अनिवार्य होता है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी अनिवार्य चिन्ह। और अनिवार्य चिन्ह में क्वेश्चन पूछता है कि इसका जो बैकग्राउंड होता है वो किस रंग का होता है, तो इसका जो बैकग्राउंड होता है वो नीला होता है और इस पे जो आकृति बनी रहती है वो सफ़ेद रंग का बना रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौबीस नंबर, पीड़ित के रक्त के बहाव को रोकने के लिए क्या प्राथमिक चिकित्सा उपलब्ध कराई जाती है? ए है मलहम लगाना, बी चोट लगे हुए भाग को ऊपर रखना, सी चोट लगे हुए भाग को ड्रेसिंग करना, डी चोट लगे हुए भाग पर दबाव डालना। तो किसी पीड़ित को अगर रक्त बहाव हो रहा है तो उसको रोकने के लिए सर्वप्रथम ये किया जाता है कि उसको चोट लगे हुए भाग को दबाना चाहिए, जिससे जो ब्लीडिंग हो रहा है वो बंद हो जाए। तो ऑप्शन जो डी होगा वो सही हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चोट लगे हुए भाग पर दबाव डालना। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर है क्वेश्चन, पीड़ित को बचाने हेतु क्या तत्कालिक कदम उठाना चाहिए यदि वह अभी विद्युत शक्ति स्रोत के संपर्क में है? अभी जो पीड़ित है वो विद्युत सप्लाई के संपर्क में है, तो ये कह रहा है हाथ द्वारा खींचे या धक्का दें, बी अपने प्राधिकारी विद्युत झटके के बारे में जानकारी दें, सी किसी को उस व्यक्ति को छुड़ाने हेतु बुलाएं, डी संयोजक को अलग करके शक्ति आपूर्ति को बंद कर दें। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, कि जिस सप्लाई से वो जुड़ा है व्यक्ति, उस सप्लाई का संयोजक निकाल दें, तार निकाल दें और उस या फिर अथवा उसके स्विच को बंद कर दें। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, संयोजक को अलग करके शक्ति आपूर्ति को बंद कर दें। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर छब्बीस नंबर क्वेश्चन जो है, इस सचेत चिन्ह का नाम क्या है? जो फिगर में ये दिखा रहा है, इस सचेत चिन्ह का क्या नाम है? ए विद्यालय, बी संरक्षित, सी असंरक्षित, डी पैदल क्रॉसिंग। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी पैदल क्रॉसिंग। ये सड़क सुरक्षा से है सब, ठीक है ना। अगला है क्वेश्चन सत्ताईस नंबर, यदि पीड़ित को सिर में चोट लगी है, पीड़ित को सिर में चोट लगी है और वह मर रहा हो तो उसके लिए स्वर्णिम घंटा कौन सा है? ए पहले पंद्रह मिनट, बी पहले तीस मिनट, सी पहले पैंतालीस मिनट, डी पहले साठ मिनट। तो जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी पहले तीस मिनट। अगला क्वेश्चन देखते हैं अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर है, पीड़ित की कौन सी स्थिति को कोमा कहा जाता है? ए बेहोश रहना पर बुलाने पर उत्तर देना, बी होश में रहना पर बुलाने पर उत्तर न देना, सी सांस लेना पर बुलाने पर उत्तर न देना, डी पूरी तरह संवेदनहीन होकर लेटे रहना एवं बुलाने पर उत्तर न देना। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, पूरी तरह संवेदनहीन होकर लेटे रहना एवं बुलाने पर उत्तर न देना। तो वीडियो कैसा लगा स्टूडेंट कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे अगले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और हो सके तो एक फेयर बना लें और उस फेयर पे क्वेश्चन को लिख कर और आंसर को लिख कर उस पे याद करने की कोशिश करें। इसी तरह का जो क्वेश्चन है वो सीबीटी एग्जाम में 2023 में इसी तरह का क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। धन्यवाद।